Question है if A U is equal to twenty one and egg is equal to two forty five then how will you code bake. तो AU और एग इन दो का कोडिंग हमने दे रखा है। ए होता है वन, यू होता है ट्वेंटी वन, ये है ट्वेंटी वन, एग में सेवन सेवन फाइव, ये दे रखा है टू फोर्टी फाइव। तो अगर मैं ट्वेंटी वन को वन से मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेंटी वन मिलेगा, और अगर इनको मल्टीप्लाई करूँ तो फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन में अगर फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो हाँ टू फोर्टी फाइव। ठीक है, यानी इसने लेटर के प्लेस वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई किया है, जैसा मैंने पहले Question में ही आपको बताया था कि मल्टीप्लाई भी किया जा सकता है। तो BAKE का हम देखते हैं B A K E two one eleven five. तो ये अगर सारे को मैं मल्टीप्लाई कर दूं आपस में तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड एंड टेन, जो कि ऑप्शन सी है।